हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Vinay study can में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे इतिहास से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न जो कि विगत वर्षों में पीएससी और vyapam द्वारा पूछा गया है। दोस्तों, यदि आप पटवारी की, आरआई की, acf ranger की या हॉस्टल वार्डन की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। दोस्तों, इस प्रकार के वीडियो यदि आपको चाहिए तो नीचे आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। पहला प्रश्न, रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी, ऑप्शन दिया है पंजाब में, पूर्वी उत्तर प्रदेश में, सौराष्ट्र में और राजस्थान में। तो दोस्तों, रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी वे थी सौराष्ट्र में। सौराष्ट्र सौराष्ट्र कहाँ है? गुजरात में। रंगपुर के बारे में देख लेते हैं। तो रंगपुर में तीन संस्कृतियों के अवशेष मिले हैं। यहाँ पर नालियाँ, धान की भूसी, ज्वार बाजरा और कच्ची ईंटों के दुर्ग मिले हैं। तो रंगपुर में आप इसे ध्यान रखिएगा। दूसरा प्रश्न दोस्तों, निम्न में से कौन सा स्थल घाघर और उनकी सहायक नदियों की घाटी में स्थित है? ऑप्शन दिया है आलमगीरपुर, लोथल, मोहनजोदड़ो और कालीबंगा। तो आलमगीरपुर हिंडन हिंडन नदी के किनारे बसा हुआ है। लोथल जो है भोगवा नदी और मोहनजोदड़ो सिंधु नदी किनारे बसा हुआ है और कालीबंगा जो है घाघर घाघर नदी के किनारे बसा हुआ है। तो इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, घाघर नदी में कालीबंगा सही होगा। कालीबंगा के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। यहाँ पर जुते हुए खेत, लकड़ी की नाली, भूकंप के साक्ष्य, अग्नि हवन कुंड जिसे अग्निवेदिका कहा गया है, अलंकृत ईंट, चूड़ियाँ, संभवतः एक साथ फसल बोने का साक्ष्य यहाँ पर मिला हुआ है, तो ध्यान रखिएगा। तीसरा प्रश्न दोस्तों, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? देखिएगा ऑप्शन दिया है सातवां मंडल, आठवां मंडल, नौवां मंडल और दसवां मंडल। तो दोस्तों, ऋग्वेद का नौवां जो मंडल है वो सोम को समर्पित है, इसलिए इसे सोम मंडल भी कहा गया है। चौथा प्रश्न, निम्नलिखित अभिलेखों में से कौन सा ईरान से भारत में आए आर्यों के बारे में सूचना देता है? ठीक है, ऑप्शन देख लेते हैं। मानसेहरा, शाहबाजगढ़ी, बोगज कोई और जूनागढ़। तो दोस्तों, इसका जो सही उत्तर होगा बोगज कोई होगा, ऑप्शन सी सही। पांचवा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक अशोक का अभिलेख इस परंपरा की पुष्टि करता है कि गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था? ऑप्शन दिया है बसाड़ स्तंभ अभिलेख, निगाली सागर स्तंभ अभिलेख, रागपुरवा स्तंभ अभिलेख और समीनदेई स्तंभ अभिलेख। तो दोस्तों अशोक का रुम्मिनदेई स्तंभ अभिलेख परंपरा की पुष्टि करता है कि गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था और अशोक और गौतम बुद्ध का मुलाकात जो है कलिंग युद्ध के दौरान हुआ था। तो ऑप्शन डी सही होगा। छठवां प्रश्न, बुद्ध की 80 फुट बड़ी प्रतिमा जो बोधगया में है निर्मित की गई थी। ऑप्शन दिया है जापानियों के द्वारा, थाई लोगों के द्वारा, श्रीलंकाई के द्वारा और भूटानियों के द्वारा। तो दोस्तों बुद्ध की 80 फुट की जो प्रतिमा है उसका निर्माण जापानियों के द्वारा किया गया है, तो ऑप्शन ए सही होगा। सातवां प्रश्न, अणुव्रत सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। ऑप्शन दिया है महायान बौद्ध संप्रदाय ने, हीनयान बौद्ध संप्रदाय ने, जैन धर्म ने और लोकायत शाखा ने। तो दोस्तों अणुव्रत सिद्धांत के प्रतिपादक थे वे थे जैन धर्म। ऑप्शन सी सही होगा। आठवां प्रश्न, जैन संप्रदाय के प्रथम विभाजन के समय श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक थे। ऑप्शन दिया है स्थूलभद्र, भद्रबाहु और काल काचार्य और देवथी क्षमा श्रम। तो इसमें ध्यान दीजिए दोस्तों कि स्थूलभद्र जो है वे श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक करता थे और ये श्वेत वस्त्र धारण करते थे और भद्रबाहु जो है दिगंबर जो वस्त्र धारण नहीं करते थे और ये लोग जो है दक्षिण की ओर गमन किए। तो ऑप्शन इसका सही होगा ऑप्शन ए। नौवां प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन भारत में शैव संप्रदाय था? ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, देखिएगा। आजीवक, मत्तमयूर, मयमत और ईशान शिव गुरुदेव पद्धति। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी होगा मत्तमयूर। मत्तमयूर इसका सही उत्तर होगा। और आज का अंतिम प्रश्न दोस्तों, भागवत संप्रदाय में भक्त के रूपों की संख्या है। तो अभी जो है ऑप्शन देखते हैं सात, आठ, नौ और दस। तो दोस्तों भागवत संप्रदाय में भक्त के रूपों की संख्या आठ बताई गई है, तो ऑप्शन सी सही होगा। तो दोस्तों आज का यह वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? यदि अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस टॉपिक पर वीडियो हम जल्दी कवर करेंगे। Thank you दोस्तों। वीडियो के लिंक अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, यदि अच्छा नहीं लगता तो डिसलाइक आप कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।